जी, तो इस लेक्चर में जिस चीज़ के बारे में हम नॉलेज जो है वो गेन करने वाले हैं that is time series analysis के अंदर जो टाइप्स हैं वो कितनी किस्म की हैं। Time series के बारे में हमने जितना भी नॉलेज अभी तक गेन किया वो बहुत बेसिक था, तो आहिस्ता आहिस्ता हम एडवांस की तरफ रवां दवां हैं। तो अब जो हम काम करेंगे वो देखेंगे कि Time Series Analysis की टाइप्स कितनी हैं। मैं आपको इंपॉर्टेंट वाली बताऊंगा, there are many many there, तो हम आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों को आ, देखते जाएंगे जैसे हम प्रोजेक्ट्स की तरफ ही मूव करेंगे। सो लेट्स डू इट। अच्छा जी, अगर मैं इसको टी एस लिखूं तो आप समझ जाएंगे ना Time Series. ओके, सबसे पहला जब भी आपके पास Time Series का डेटा आता है, आपको शायद याद हो मैंने आपको कुछ इस तरीके से चीज बताई थी कि अगर डेटा को चार तरीकों से डील करना हो तो हम क्या करते हैं, डेटा को रिलेशनशिप देखते हैं, उसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कि डेटा की कैसे है, फिर हम क्या देखते हैं जी, कंपैरिजन एंड और क्या था याद है कि नहीं, डिस्ट्रीब्यूशन, कंपैरिजन यार कंपोजिशन, ये चार चीजें हम देखते हैं डेटा की। और आपको मैंने बताया था ईडीए के बारे में। ईडीए हमने बड़ी डिटेल में किया है, जिसको हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स भी बोलते थे। याद आया कुछ डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का? क्या आप डेटा के बारे में बातें करते हैं कि डेटा ये है, डेटा वो है, डेटा के साथ ये हो गया, डेटा के अंदर ये ये चीजें मौजूद हैं। Let's look into it together. Correlation हमारा रिलेशनशिप में ही आ जाता है, सो दैट्स द थिंग। पहली चीज हमारी, जब भी हमारे पास Time Series का डेटा आता है तो Descriptive Analysis है Time Series का, ठीक है। तो हम यहाँ पे Time Series Analysis की टाइप्स देख रहे हैं कि कितने किस्म का एनालिसिस हम कर सकते हैं Time Series पे। Descriptive Analysis या हम इसको एक्सप्लोरेटरी Data Analysis भी बोलते हैं, एक्सप्लोरेटरी Data Analysis, EDA।
आपने सादा ईडीए तो किया होगा बड़ा जबरदस्त तरीके से। Time series का जो ईडीए है, this is little bit different than the normal EDA, वो भी हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम ईडीए जो Time Series में है इसकी कुछ खसूसियात देखते हैं। पहले हमारे पास डेटा होता था, रोज थे, कॉलम्स थी, और हम उनको डील करते थे एक एक इंस्टेंस की बेस, ठीक है, ऐसे करके, राइट। और हम अगर ये वाली रो को उठा के यहाँ पे ले जाते थे, ये वाली को यहाँ पे ले जाते थे, डजेंट मैटर अ लॉट, क्योंकि एक रो का डेटा आपस में जितना था हर कॉलम का वो वैसे का वैसे पूरे का पूरा शिफ्ट होता था नीचे या ऊपर, ऐसे ही है। हमारे पास वो डेटा उस तरीके से शिफ्ट होता था and we could plot the data based on those things as it is. यानी कि अगर 1 2 4 5 3 ऐसे भी अगर इसको प्लॉट कर दिया जाता तो बेहतर था, इट, इट वाज फाइन, क्योंकि उसका इंडेक्स जो था वो डजेंट मैटर, हमारे पास उस वक्त मैटर नहीं करता, डेटा की वैल्यू मैटर करती थी। Time series के डेटा में हमारे पास टाइम की बेस पे इंडेक्स होता है। इंडेक्स का पता है ना कि कितनवा इंस्टेंस है, वहां पे हम कहते थे कितनवा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। यहां पे हम कहेंगे टाइम कौन से पे वो डेटा लिया गया था, किस टाइम पे। और ये 3 से 4 किस्म का टाइम होता है। पहली किस्म ये होती है कि किस डेट पे था वो डेटा, ठीक है, डेट अगर होगी हमारे पास, ठीक है। दूसरा होता है किस टाइम पे था। तीसरा होता है स्टार्टिंग टाइम से कितने मिनट बाद का डेटा। जैसे होता है ना, ट्रेन चलने के 5 मिनट बाद ये हो गया, फ्लाइट चलने के 5 मिनट बाद ऐसा हो गया, 10 मिनट बाद ये हुआ, वो एक से मतलब फ्लाइट टेक ऑफ करने के एंड तक, ठीक है। हम उस डेटा को भी यहाँ पे कंसिडर करते हैं जिसको हम बोलते हैं टाइम स्टैम्प, कि इतने टाइम के बाद। अब टाइम स्टैम्प अगर बिल्कुल आपके टाइम की है कि 0 0 0 0 0 0, that is also time data. लेकिन अगर आप ऐसे लिखें 5 मिनट बाद, 10 मिनट बाद, 15 मिनट बाद, सो ये वाला डेटा इसमें इंटरचेंजेबल भी है, and this one is interchangeable to this one. Exploratory data analysis आपको बताता है कि आपके पास डेट टाइम का डेटा कैसा है और वो किस तरह कन्वर्टेबल है, ठीक है, कौन सी फॉर्म में है। और यही डेटा सेट आपको बताता है कि अगर आपका data hour hour, minute minute, second second में है तो आपने इसको कैसे कन्वर्ट करना है second second, minute minute and hour hour में, या आपने इसको 3 कॉलम में स्प्लिट करना है, या आपने ये अंदाजा लगाना है कि ये टेक ऑफ का टाइम था और ये लैंडिंग का टाइम है, इसमें से माइनस करके आपने फ्लाइट टाइम कैसे निकालना है। So these all things you do in exploratory data analysis. बाकी सारा डेटा वैसे ही डील होता है जैसे हम पहले करते आए हैं। ये वाला डेटा डील होगा based on the functions in pandas, जो डेट एंड टाइम का फंक्शन है, ठीक है।
डेट एंड टाइम के डेटा को डील करने की बेहद डिफरेंट किस्म की चीज़ें मौजूद हैं। अक्सर औकात ये डेटा बताया होता है डिफरेंट वे में और आपने उसको second second minute minute hour hour में करना होता है। और कभी कभार फॉर एग्जांपल एक फ्लाइट आठ बज के पंद्रह मिनट सुबह के टाइम उड़ी पाकिस्तान से लाहौर से, ठीक है, which is G M T plus five, सही हो गया। और ये फ्लाइट लैंड की इस्तांबुल के अंदर आठ बजे चली है, पाँच घंटे का टाइम अगर लगाया जाए तो मैं अगर इसे बोलूं कि ये इसको मैं करता हूं चौदह कर लेते हैं, फोर्टीन। अब आपके पास एक क्वेश्चन मैटर करता है कि ये पाकिस्तान का टाइम तो हमारे पास G M T plus five है, तो इस्तांबुल का जी एम टी कितना होता है, किसी को पता है? इस्तांबुल का जी एम टी कितना है? नहीं, जी एम टी प्लस कितना लिखेंगे, तो कितने घंटे का फर्क हो गया हमारे पास, टोटल कितने घंटे का फर्क हो गया? यहाँ पे हमारे पास है G M T plus five और यहाँ पे हमारे पास G M T plus three है, दो घंटे का फर्क हो गया। इसका मतलब ये है अगर मैं टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना चाहूं, आई शुड नो कि स्टार्ट कब हुई, एंड कब हुई, एंड प्लस क्या करना है, दो घंटे। समझ आई बात की? अगर पाकिस्तानी टाइम से देखना है, कभी कभार आपको जीएमटी की बेस पे माइनस दो घंटे करना होता है, then you have to calculate that. वो हम जब एनालिसिस में जाएंगे हमें फिर पता चलेगा। एक और चीज हमने देखनी होती है, अक्सर औकात जब आप यूरोपियन कंट्रीज में ट्रेवल करते हैं ना, यहाँ पे एक सीन है डे लाइट सेविंग के नाम से, उसके अंदर क्या होता है, एक स्पेसिफिक मंथ्स के अंदर एक डेट दी हुई है कि यहां से लेके यहां तक आपका एक घंटा टाइम में ऐड होना है, यहां से यहां तक वो घंटा माइनस हो जाना है, ठीक है, उसको डे लाइट सेविंग बोलते हैं। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये डे लाइट सेविंग किस डेट से किस डेट तक होती है? इंटरनेट पे इसकी इंफॉर्मेशन मौजूद है, यू कैन गूगल इट, ताकि अभी सभी को याद हो जाए। जी, आप मेरे साथ सर्च करेंगे तो फायदा होगा, अदरवाइज तो हम कर ही रहे हैं चीजें। डे लाइट सेविंग कब स्टार्ट होती है यूरोप के अंदर?
क्योंकि जब आपके पास फ्लाइट्स का डेटा आएगा, ये तो नहीं होना कि सिर्फ पाकिस्तान का डेटा है, आपके पास दुनिया का डेटा होगा। अगर कोई बंदा ये कहे कि उसी की करना यूरोप नो, संडे को होती है चेंज हमेशा, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। 26 मार्च का बताया जा रहा है यहाँ पे और 29 अक्टूबर का। ये रिसेंटली हमारे पास ये चेंज आई हुई है, ठीक है। तो हमारे पास प्लस माइनस यहाँ पे एक दिन हो जाता है। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे अंधेरा काफ़ी होता है और लोगों को ऑफिस जाना पड़ता है, इस वजह से उन्होंने टाइम को इंक्रीमेंट लगाई थी। ये वही टाइम है जो पाकिस्तान के अंदर मुशर्रफ टाइम भी गिना जाता था। So whenever you are dealing with the time data, just learn about this. एक और आपको बात यहीं पे बता दूं, एक्सप्लोरेटरी डेटा के अंदर सिर्फ आपको यही नहीं देखना कि डेटा किस तरीके से है, आपको डेटा से रिलेटेड मेटा डेटा को भी देखना है। अब इसकी मिसाल मैं देता हूँ, अमेरिका के एक सिटी से फ्लाइट उड़ी है, दूसरे सिटी में लैंड की है, और यकीन माने उनका सिटीज का भी आपस में जीएमटी का ताल्लुक है। अमेरिका की बात कर रहा हूँ। सो ये नहीं आपने कहना कि अमेरिका के अंदर ही कोई मसला नहीं है, समझ आई बात की। So you have to know about the GMT, और ये मेटा डेटा में बताया होता है, ठीक है, कि उसका जीएमटी क्या है या सेंट्रल यूरोप टाइम है, यूरोपियन टाइम है, या किस तरीके से वो डील कर रहे हैं। तो टाइम के डेटा को हम इस तरीके से मैनेज करते हैं। फिर इसकी बेस पे सारी चीजें एक्सप्लोर की जाती हैं, यानी कि आउटलायर कैसे हैं, आउटलायर किस तरीके से हमने रिमूव करने हैं, नॉइज कैसे निकालना है, and there are a lot of method जो हम ईडीए के एनालिसिस के अंदर देखेंगे कि Time Series का ईडीए कैसे किया जाता है, राइट जी। नेक्स्ट मूव करते हैं। फिर अगली चीज है Time Series की फोरकास्टिंग। पहला एनालिसिस हो गया ईडीए का, जब हमें पता चल गया तो Time Series के बेस पे हम Time Series की फोरकास्टिंग करते हैं, Time Series के फोरकास्ट। और आपको पता है कि फोरकास्ट जो है अभी हमने पढ़ा है which is called prediction. Prediction के लिए अगर आपका डेटा क्लीन है तो प्रेडिक्शन अच्छी होगी, अदरवाइज आपकी प्रेडिक्शन नहीं होगी। इसका मतलब है कि हमारे पास पहले ईडीए अच्छा होगा तो फिर हम आगे काम कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। और इसके लिए मॉडल जो यूज होता है बेसिकली ये मॉडलिंग है, अरीमा मॉडल यूज होगा, फिर एक और मॉडल है विच इज कॉल्ड सरीमा, ठीक है। और हमारे पास अरीमा और सरीमा ये दोनों जो हैं बेहतरीन तरीके से काम करके हमें फोरकास्टिंग प्रेडिक्शन देते हैं बेस्ड ऑन कौन सी डेटा की प्रॉपर्टीज, यानी कि Time Series का नॉइज, Time Series का जो आउटलायर रिमूव हमने किए हैं वो, और Time Series के अंदर जो पैटर्न आता है, Time Series का ट्रेंड जो है, सीजन जो है, साइकिल जो है, सारी चीजों को लेके अरीमा और सरीमा काम करता है। अगर हम इसकी बात करें तो ये था ऑटो रिग्रेसिव।
Auto regressive integrated moving average. और अगर हम इसकी बात करें सरीमा की, दिस इज सीजनल, फिर सारा वही auto regressive integrated moving average. इस तरह के और भी काफी हैं। तो हर एक की अपनी खसूसियत है, खासियत जिसे हम बोलते हैं। अरीमा के अंदर ऑटो रिग्रेसिव है, लेकिन अगर आपने सीजनल ट्रेंड को ज्यादा फोरकास्ट करना है, जैसे अभी उसामा भाई भी दिखा रहे थे data based on the Ramzan data या कोविड नाइन्टीन का या जो ऐसे सीजन अकर कर रहे हैं डेटा के अंदर, तो उसकी बेस पे आप सीजनल डेटा को भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो SARIMA would be more better than auto regressive, और यू विल सी कि अरीमा से सरीमा डिफर करता है based on the seasons found in the data. ठीक है, फिर हमारे पास तीसरी किस्म का एनालिसिस जो है, ये तो हमने कर लिया Time Series की फोरकास्टिंग। ठीक है, ये हम क्या करते हैं, based on the previous data हम future data with time predict कर रहे होते हैं हमारे पास Time Series Forecasting के अंदर। फिर एक अगली चीज होती है Time Series Forecasting हमने की है, और ये ज्यादातर फोरकास्टिंग होती है आपकी रिग्रेशन टाइप, कि आप इसके अंदर इंट को या न्यूमेरिक वैल्यू को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं। न्यूमेरिक के बाद रिग्रेशन का उल्ट क्या है जी, या दूसरी फॉर्म क्या है, क्लासिफिकेशन, ऑपोजिट जिसे हम बोलते हैं। तो जब हम Time Series को क्लासीफाई करते हैं, there are some other methods to do that, और हम क्या करते हैं, डेटा को machinelearning टेक्निक के जरिए हम क्लासीफाई करते हैं। और इसके लिए प्रोबेबिलिटी जो हमारे पास सॉल्यूशंस हैं वो है आपका रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिथम बहुत अच्छे तरीके से यूज होता है क्लासिफिकेशन के लिए Time Series के डेटा पे। एक्सजी बूस्ट की लोग बात बहुत करते हैं Time Series के डेटा पे, ये बहुत फिट बैठता है। यानी कि जितने बूस्टिंग एंड बैगिंग के एल्गोरिथम है ना, ये इसके ऊपर काम करते हैं, ठीक है, Time Series के डेटा पे। इसके ऊपर सपोर्ट वेक्टर मशीन भी लग जाता है और न्यूरल एस वी एम्स और आपका आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क भी इसके ऊपर चल जाता है। यानी कि न्यूरल नेटवर्क के डिफरेंट मॉडल्स, आर्टिफिशियल मैं रहने देता हूँ लिखने के लिए, just to be on the safe side, neural networks, ठीक है। तो there are many models which can help us classifying things based on the time series data. सही है, समझ आई बात की? क्लासीफाई हम करते हैं, अगर दो क्लासेस हैं, ज्यादा बिका और कम बिका, दो क्लासेस हमारी, फिर हम क्या करते हैं, पूरा Time Series का डेटा लेते हैं, हम उसको फिर क्लासीफाई करते हैं। कैसे? गर्मियों में आइसक्रीम ज्यादा बिकी, एक क्लास, सर्दियों में आइसक्रीम कम बिकी, दूसरी क्लास। तो based on the data we can classify our season as well. तो Time Series के अंदर जितनी भी चीजें उसको अगर क्लासिफिकेशन में कन्वर्ट करें that will be called as time series classification. By the way, ये जो मैंने फोरकास्ट बताई है इसका मतलब होता है प्रीवियस की बेस पे फ्यूचर बताना। इसको हम रिग्रेशन अगर सेपरेट भी कर लें तो इट्स फाइन, अगर हम Time Series रिग्रेशन भी बोलें तो वही चीज है। अगर हम कोई मॉडल यूज करके रिग्रेशन क्लास, रिग्रेशन प्रॉब्लम को डील करें Time Series में तो रिग्रेशन होगी, अदरवाइज क्लासिफिकेशन होगी। Forecast is based on the previous data, हम फ्यूचर की कोई भी प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी prediction, that is called forecast. तो हमारे पास यहाँ पे फोरकास्ट, क्लासिफिकेशन एंड रिग्रेशन हमारे पास होगी। फिर एक परसों आपने एग्जांपल देखी, उसकी मैं यहाँ पे टाइप लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं रिग्रेशन साथ में लिख देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, रिग्रेशन भी हम करते हैं। ओके, तो फोर नंबर है हमारे पास Time Series का एनालिसिस, जिसकी एक बहुत ही अलग टाइप है जिसको हम बोलते हैं Time Series डीकंपोजिशन। सादा अल्फाज के अंदर बड़े Time Series के डेटा को छोटे में कन्वर्ट करना। मैं भी आपको एक एग्जांपल देने लगा हूं, आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। ये Time Series का डेटा है, ये कितने हिस्सों में टूट सकता है जी? एक, दो, तीन, ये चार हिस्से बन जाएंगे तीन कट लगाने के बाद। सो, अगर हम डेटा को बड़े हिस्से को छोटे छोटों में डिवाइड करें based on the seasons, one thing, cycles another thing, या कोई भी ऐसा पैटर्न जो Time Series के डेटा में आ रहा है हमारे पास, उसको हम Time Series डीकंपोजिशन बोलते हैं। स्टैट्स मॉडल की लाइब्रेरी यूज की थी एहतिशाम भाई ने परसों लेक्चर के अंदर, अगर आपको याद हो तो उस, उन्होंने डीकंपोज किया था डेटा को टू फाइंड द साइकिल्स या पैटर्न्स या सीजन्स इनसाइड द डेटा। तो हम बड़े डेटा, एक पूरा डेटा, उसमें मल्टीपल सीजन्स हैं, तो हम सीजन वाइज अपने डेटा को डीकंपोज कर सकते हैं, या डिफरेंट अदर, हम ट्रेंड जो है लॉन्ग टर्म डेटा से शॉर्ट टर्म डेटा की तरफ जा सकते हैं, या शॉर्ट टर्म डेटा से अगर हम छोटे छोटे ट्रेंड्स को मिला के लॉन्ग टर्म बनता है तो उसको हम अगर काटेंगे तो जाहिर बात है हमारे पास शॉर्ट टर्म भी आ जाएंगे। यानी कि ईंटों को मिला के घर बन रहा है, अगर दीवारें गिराई जाएंगी तो डिकम्पोज होके हम ईंटें अपने पास वापस ले सकते हैं। तो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक से हम ऊपर जाते हैं फिर। तो Time Series डिकम्पोजिशन होती है, और Time Series डिकम्पोजिशन को फर्दर तीन चीजों में डिवाइड किया जाता है। मैंने आपको बता दिए हैं, सिर्फ राइट डाउन करने के लिए आपको मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ। पहली है जी हमारे पास ट्रेंड, अगर आप ट्रेंड्स के अंदर किसी चीज को डिवाइड करें तो ये होता है आपका लॉन्ग टर्म डायरेक्शन, जो हमने पहले भी देखा है, ऑफ Time Series. ट्रेंड के अंदर अगर आप डिवाइड करें कि कहाँ पे ट्रेंड पॉजिटिव था, कहाँ पे नेगेटिव था, उसकी बेस पे। सेकंड है जी आपका सीजनैलिटी की बेस पे। थर्ड है जी आपका रेजिडुअल की बेस पे, यानी कि एरर ऑफ प्रेडिक्शन कितनी है। जब आप किसी चीज को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं तो एरर ऑफ प्रेडिक्शन कैसे आती है? जब आप बड़ी चीजों को डिवाइड करते हैं कि ये तीन मिल के एक अच्छी प्रेडिक्शन दे रहे हैं, ये वाला चौथा जो जब इनके साथ मिलता है इसकी एरर ऑफ प्रेडिक्शन बढ़ जाती है। आपको याद है ना, हमने हिस्सों छह सात हिस्सों में डिकम्पोज की थी चीजें, और फिर हमने एक एक हिस्सा चेक किया था वन टू वन, फिर हमने फिफ्टी फिफ्टी किया, फिर एक को निकाल के चेक किया था, क्रॉस वैलिडेशन वगैरह तरीका जो था। तो यहाँ पे हम रेजिडुअल चेक करते हैं अपने Time Series के डेटा का। वी विल डू दैट इंशाल्लाह। फिर आता है spectral analysis, the fifth one. Spectral analysis, spectra क्या होता है, स्पेक्ट्रम या स्पेक्ट्रा क्या होता है जी? यहां पे हमने बात की ट्रेंड की, सीजन की और रेजिडुअल की डिकम्पोज करने की। यहां पे हम बात करते हैं साइकिल्स की। अगर हम एक ऐसा एनालिसिस करें which gives us a kind of technique जो आइडेंटिफाई करे साइक्लिक पैटर्न्स इन डेटा, उसको हम स्पेक्ट्रल एनालिसिस कहते हैं, यानी कि variation, specific variation in data. तो ये बाकायदा एनालिसिस है, हम मुंह उठा के नहीं कह देते कि ये एक साइकिल बन गया। हमारे एनालिसिस हमें बताते हैं कि साइक्लिक पैटर्न्स एक डेटा में कैसे और कहां से कहां तक चल रहे हैं। And there are many things involve in spectral analysis. ये एक छोटी सी टर्म नहीं है, इसके पीछे काफी एनालिसिस भी हैं हमारे पास, ठीक है। ओके, अब ये आप पे डिपेंड करता है इन पांच में से आपने कौन सा एनालिसिस चूज करना है फॉर योर ओन प्रोजेक्ट, ठीक है। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ, दोबारा या रिपीट एक ही चीज होती है बाय द वे। पहला एनालिसिस है हमारा ईडीए, ये तो मस्ट है, आपने करना ही करना है।
To pre process the data. आपने ईडीए करना ही करना है हमेशा Time Series के डेटा का। और जो बंदा ईडीए करता है ना Time Series के डेटा का, उसका उस एक स्पेसिफिक टॉपिक का डोमेन नॉलेज इंक्रीज करता है। ये बात याद रखें। जैसे अभी एक एग्जांपल हम दिखा रहे थे, वहां पे हमें ये नहीं था पता डेटा किस चीज का है, ट्रेंड मिली जा रहे थे तो हमें कोई समझ ही नहीं आ रही थी क्या है। एक लफ्ज बोला गया कि ये यूजर्स का डेटा है, फौरन से सेंस बननी स्टार्ट हो गई। सेंस बनेगी तो फ्यूचर प्रेडिक्ट कर पाएंगे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਇੰਜ ਕੰਮ ਕਰਦੀ। सिंपल वही बात कि खुद को पता नहीं है और लोगों को बताना है कि ये दस दिन बाद ये होने वाला है। अक्सर औकात आपने देखा होगा ना, पाकिस्तान में गली मोहल्लों में एरिया के अंदर बातें मशहूर हो जाती थी कि एक बंदा कह रहा है इतवार वाले दिन क़यामत आ रही है। होता है ना अक्सर औकात, अक्सर औकात आ रहा होता है फलां बंदे ने कहा ਲੈ ਜੀ ਇੰਜ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੀਂਹ ਪਏਗਾ। अक्सर औकात होता है जो प्रिडिक्शन कर रहे होते हैं, ਐਵੇਂ हाथ दे के बता रहे हैं कि ਲੈ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤਿੰਨ ਵਿਆਹ ਹੋਣੇ, ਐਵੇਂ हाथ दे के ऐसी चीजें। So there are many things जो प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन मैंने आपको वही बात कही कि ये हमारा एक क्रिस्टल बॉल है, मैजिक के बगैर आपका फ्यूचर प्रिडिक्ट आप कर सकते हैं। मिसाल छोटी सी दूं, आप अपने एक्सपेंसेस को डील करना स्टार्ट कर देना, आप खुद से प्रिडिक्ट कर सकते हैं मैं कितनी देर में अमीर हो जाऊंगा या मैं कितनी देर में डिसिप्लिन्ड हो जाऊंगा। You can predict that. ये भी नहीं है कि ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਪੈਸੇ ਬਚਾਏ ਨੇ, ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਜਾਕੇ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਲਈ। So you have to be careful about that. So descriptive analysis of time series data increase your knowledge by 10 times, I would say. Normal data की निस्बत descriptive analysis of time series data is much better. क्यों? आपको यूनिट्स का पता चलता है कि कौन सा यूनिट कैसे है। फॉर एग्जांपल अगर डिग्री सेंटीग्रेड है ना एक सेल्सियस, इसको फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट करना है, ये आप किसी, अगर आपको कोई वैसे कहेगा ना सीखो, कोई नहीं सीखता, लेकिन जब सर पे बड़ी पड़ी होगी ना, then you will learn कि अच्छा इसको ऐसे करना है, क्योंकि कुछ ऐसा डेटा भी होता है जो डिग्री सेंटीग्रेड पे डिपेंड करता है। अब अक्सर औकात अमेरिका के अंदर बात होती है जब भी टेम्परेचर की, वो सिर्फ डिग्रीज कह देते हैं, ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ कि क्या है, बट यू शुड नो कि वो फ़ारेनहाइट की बात कर रहे हैं, ठीक है। वहां पे आप माइनस में बताएंगे, उन्होंने कहना पागल हो गए इतना कम टेम्परेचर, वो तो बहुत कम होता है माइनस वन डिग्रीज में। So you need to know that कि किस कल्चर में क्या चल रहा है। डोमेन नॉलेज के साथ साथ आपका कल्चरल नॉलेज भी इंक्रीज होता है। रीजन क्या है? अब आप में से कितने लोगों को पता है कि माइल्स वर्सेस किलोमीटर ये क्या चीज होती है, मैट्रिक यूनिट्स और दूसरे यूनिट्स। ये जो अमेरिकन कहते हैं ना दो फुटबॉल ग्राउंड जितना फासला, चार ब्लॉक्स जितना फासला, ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, सॉरी मैं पंजाबी की तरफ शिफ्ट कर जाता हूँ, जैसे गांव के अंदर नहीं कहते दो ਕਿੱਲੇ ਟੱਪ ਕੇ, ਇੱਕ ਮੁਰੱਬਾ ਟੱਪ ਕੇ, होता है ना ऐसे? तो वो क्या है, वो कोई यूनिट नहीं है फॉर लॉन्ग, ठीक है। तो वो चीजें जो मैटर करती है ना, वो यहाँ पे Time Series में बड़ी करती हैं। अब आपके पास डेटा आ जाए, फॉर लॉन्ग का डेटा आ जाए, तो सीधे फड़ के बैठ जाना सिर अपना कि यार की हो गया। अगर आपके पास आ जाए कि इतने स्टेप्स दूर है, अगर बड़ा लंबा बंदा आया तो स्टेप बड़े हो जाने ने, कोई बेचारा छोटा बच्चा हुआ तो उसके स्टेप कम हो जाने। So you need to know many things about the time series data. आप आंखें बंद करके कभी भी इसको स्टार्ट ना करें। अगर आपने कर दिया स्टार्ट, बस फिर पछताओगे, ठीक है, बड़ा पछताओगे। Miles, kilometre, there are many many things out there, ठीक है। फिर आ, आपको ये भी अंदाजा अक्सर औकात लगाना होता है खुद से। आपको बता दिया गया है कि फ्लाइट का डेटा ये है, इतने से इतने बजे यहाँ से वहां पे ट्रेवल की। फिर आपको कहा जाता है calculate the price of fuels. जहाज ने इतना फ्यूल लगाया लेकिन प्राइस नहीं बता रहे हो, तो आपको क्या करना होता है, उस दिन की प्राइस देखनी होती है जाके ऑनलाइन डेटाबेस से कि उस दिन प्राइस क्या थी उस कंट्री में जहां से फ्यूल फिल हुआ। So there are many opportunities जो डेटा आपके पास नहीं भी है, आप उसको भी ऐड इन कर सकते हैं Time Series के डेटा में। अगर फैसलाबाद से फ्लाइट उड़ी है, उन्होंने टेम्परेचर का नहीं बताया, वो ये कह दिया उन्होंने कि इस्तांबुल में तीन डिग्री कम टेम्परेचर था, आपको तो पता चल गया तीन डिग्री कम था, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि उस दिन पाकिस्तान में लाहौर में कितना टेम्परेचर था? तो ऑब्वियसली ऐसे इंडिकेटर मौजूद हैं जो एग्जैक्टली आपको उस टाइम पे ले जाएंगे। तो आपको कभी-कभी ऑनलाइन डेटाबेसेस को भी छानबीन करना पड़ती है to make the sense out of the data. So please अपनी आंखें खुली रखिएगा Time Series के डेटा में, एंड बिलीव मी, अगर आप इसको अच्छे तरीके से डील करते हैं ईडीए को, आगे वाले काम ऐसे चुटकियों में होने, क्योंकि मॉडल ट्रेन करना कोई बड़ा मसला नहीं है, डेटा में गलतियां फाइंड आउट करना बड़ा मसला है। रीजन बिहाइंड दैट, एक बड़ी रीजन आपको बता देता हूँ। Time Series का डेटा हमेशा होता है दस साल का, पंद्रह साल का, बीस साल का, तीस साल का, इस तरीके से आता है। कम भी हो सकता है लेकिन वो फिर छोटा डेटा सेट होता है। जस्ट इमेजिन दस साल का डेटा, इसको तीन सौ पैंसठ दिन से मल्टीप्लाई करें, हर घंटे का डेटा हो, कितना डेटा होगा? फिर अक्सर औकात आपने एक टाइम से दूसरे टाइम का डेटा खुद से सैंपल आउट करना होता है, तो सैंपलिंग का आपको पता होना चाहिए कि मैंने कौन सा सैंपल लेना है। मतलब आपके पास हर सेकंड का डेटा है, और अगर हर सेकंड का दस साल का डेटा लें तो आपका अच्छा खासा डेटा बनता है, ठीक है। कैसे? आप रोजाना के सेकंड कैलकुलेट करें, उसको दस साल से मल्टीप्लाई करें, कितना डेटा है। पांच गुना डेटा को कम करना है ना, आप हर क्या करेंगे, पांच सेकंड का डेटा ले लेंगे। साठ गुना कम करना है, हर मिनट का डेटा ले लेंगे। तो आपकी कैलकुलेशन इतनी हैवी स्पीड के साथ रिड्यूस होगी कि आप अंदाजा करें कि एक जगह पे छह मिलियन डेटा सेट है, आपने फौरन एक मिनट का डेटा सेट लिया सैंपल में, वो एक मिलियन रह गया पॉइंट।
समझ रहे हैं? So there are many things which you can use to reduce the sample, ठीक है। और उसके बाद अगली चीज आती है, बिल्कुल अभी जो बात की गई है टाइम बिनिंग। आप क्या करते हैं, पहले पांच साल का डेटा, उससे अगले पांच साल का डेटा, उससे अगले पांच साल का डेटा, आप इस तरीके से इनके ऊपर भी सैंपलिंग कर सकते हैं। Rather than taking samples from each year, आप पांच पांच साल के डेटा पे काम कर लें। इसको टाइम बिनिंग बोलते हैं, ठीक है। और ये बड़ा मैटर करता है। याद रखें कि डेटा जितना ज्यादा है उतनी एक्यूरेसी तो आती है, लेकिन अगर डेटा आपका सेकंड्स पे है और फ्लक्चुएट कर रहा है ना, वो व्हाइट नॉइज में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि वो एक स्मूथनेस नहीं दे रहा होता आपको पैटर्न। तो अक्सर औकात हर पांच चीजों का लोग एवरेज भी लेते हैं कि एक से पांच तक का जो डेटा इसकी एवरेज ले लो and then use it for as a one go, ठीक है। तो इस तरीके से आप आगे जाते हैं। और इस ये सेंसर्स का डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, और आगे आने वाली दुनिया में हर चीज डिजिटल हो रही है और सेंसर्स का डेटा आपको पता ही है। आप वॉच लगाते हैं अपना, आपके पास जो रिपोर्ट आती है कि आपने इतने घंटे अपना मोबाइल फोन यूज किया है या इतने दिन आपने कॉल की है, ये आपको तो नहीं पता। ये जो आप मोबाइल फोन यूज करते हैं, जो मोबाइल फोन की कंपनीज में बैठे हैं उनसे जरा राब्ता करें, वो आपको बताएंगे आपका इस सेकंड सेकंड का डेटा है, आप कहाँ से कहाँ पे जा रहे हैं। सो दीज हैपन्स। अब अगर वो डेटा आपके पास आ जाए तो तुसी क्या कहना, मैं नहीं कभी बड़ी डिवाइस ना काम किया, मेरे बड़े डेटा से मेरे पे काम नहीं होना, छोटा डेटा दे दो मुझे। इसकी मिसाल बड़ी अच्छी देने वाला हूँ। एक बंदे ने जी, अ, वो जो अलादीन का चिराग रगड़ा, बीच में से इतना सा जिन निकला, तो कहता जो हुक्म मेरे आका। आगे से वो जिसने रगड़ा था वो कहता यार सामने बीस मरले की कोठी बना, वहां पे दो, दो कनाल का प्लॉट बना दे, यहाँ पे एक बड़ी सारी गाड़ी होनी चाहिए, तो और भी पांच सात काम बताए। कहता मेरे आका जिड्डा की मेरा साइज है, मेरे को कोई दही दुही मंगा लो। समझ रहे हैं बात कि मेरे से आप दही वगैरह मंगवा लें, मेरा इतना सा साइज है, आप, आप बड़े जिन वाले काम करवा रहे हैं। I am not made for that, not built for that. इस वजह से अपने हाथ गंदे करना स्टार्ट करें बड़े डेटा सेट पे। ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੂਨੀਅਰ ਡੇਟਾ ਐਨਾਲਿਸਟ ਲੱਗ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੋ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਆਕਾ, ਉਹ ਕਹੇ ਕਿ ਐ ਲੈ ਫੜ ਸੇਬ 6 ਬਿਲੀਅਨ ਡੇਟਾ, ठीक है। सो दैट हैपन्स। अपना माइंडसेट खुला रखें, डेटा बड़े से डील करना स्टार्ट करें, सैम्पलिंग की टेक्निक को सीखें। आया आपने हर पांचवा सैंपल लेना है या हर पांच सैंपल को इकट्ठा लेना है या हर पांच पांच साल का लेना है। So it's up to you, you have to decide, you have to play with the data. और बिलीव मी, Time Series के डेटा पे ट्रेन मॉडल करने के लिए टाइम लगता है, क्योंकि it's called time series analysis. तो ये ना कहना कि पांच सेकंड में नहीं हुआ मैंने डेटा रिड्यूस करना, नहीं, हैव पेशेंस, रुको जरा, सब्र करो, and you will learn it, ठीक है। अब ये पांच टाइप्स, ईडीए।
Time series की फोरकास्ट जिसमें अरीमा सरीमा आ गया, time series classification and regression, ये मैंने इकट्ठी कर दी है, टोटल छह हैं वैसे। Time series decomposition, this is another type, and then spectral analysis. अगर इन छह के छह को मिला लेना, आपका पोर्टफोलियो हैवी किस्म का स्ट्रांग हो जाएगा, एक ही प्रोजेक्ट बेशक कर लें, लेकिन बताएं जरूर। वो कहते हैं ना, जितना आप बताओगे उतना बिकेगा। अगर आप डेटा को नहीं ना डिस्क्राइब करेंगे कि मेरा डेटा ये, मेरा डेटा वो, और मेजर आउटपुट, किसी को नहीं पता चलना कि रीमा लगाया, सरीमा लगाया, क्या किया। आपने बड़ी बात कहनी है। मतलब ये पाकिस्तान का पिछले बीस सालों का डेटा ये कहता है कि पाकिस्तानी लोगों के बैंक अकाउंट पाकिस्तान से बाहर इतने हैं, और दो हज़ार एक से दो हज़ार दस तक इतना रुपया बाहर गया है, दो हज़ार दस से पंद्रह तक इतना गया, बीस से इतना गया। इन तीन सालों ने पिछला भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो ये बातें हैं जो आपकी चीज को सेलिंग पॉइंट में लेके जाती हैं, ये नहीं लेके जाती मैंने बीस साल का डेटा एनालाइज किया, कितना होएगा भाई ऐसे करिए। जब तक आपने आउटपुट नहीं बतानी, तो चीजों को सेल करना सीखें, मार्केट करना सीखें। अगर आप मार्केटर अच्छे नहीं है ना, बेशक जितना मर्जी बड़ा आपने काम किया है, वो कुछ नहीं होना उसका। वो बात करते होते हैं हमारे सीनियर कि एक बंदा जो प्रेजेंटर अच्छा है ना, उसको बेशक कम आता है, वो उस छोटे काम को प्रेजेंट करके ज्यादा दाद रिसीव कर लेता है। एक बंदा जिसको ज्यादा आता है लेकिन वो सामने जाके काम पे टांगने लग जाती हैं, वो अच्छे तरीके से आगे मूव नहीं कर पाता। So believe me, if you do something, spend your time. अगर आप एक दिन का काम कर रहे हैं, उस पर तीन दिन लगाएं, एक दिन बनाने में, उससे एक दिन पहला सोचने में, और तीसरा उसको इंप्रूव करने में। कभी फास्ट एंड फॉरवर्ड ना चलें आगे, सोचें, बनाएं, इंप्रूव करें, ठीक है, फिर फाइनलाइज करें। ओके हो गया जी। So these things matters a lot. अब मैं यहाँ पे एक और ब्रेक लेता हूँ।